जो हमारे ई रिक्शा भाई लोग हैं उन्हें यह नहीं पता होता कि कैसे उनका जो ई रिक्शे का जो बैटरी है डाउन होते जा रहा है और वह एवरेज नहीं दे रहा है क्योंकि वह कमज़ोर पड़ चुका है। जी हाँ दोस्तों, इन पांच कारणों से आपका जो ई रिक्शा का बैटरी है वह कमज़ोर पड़ जाता है दोस्तों। तो इस वीडियो में दोस्तों हम यही बताएंगे कि कैसे आपका ई रिक्शे का जो बैटरी है वह कमज़ोर हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुनील दोस्तों और आप देख रहे हैं दोस्तों मुझे MyIndian sunil चैनल पर। दोस्तों जो लोग नए हैं प्लीज़ उनसे निवेदन है कि हमारे MyIndian sunil चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों हम रोज़ाना ऐसी नई नई वीडियो लेके आते रहते हैं। दोस्तों बगल में बेल आइकन का बटन दिया गया है दोस्तों, उस पर जाके आप ऑल पे क्लिक कर लें ताकि हमारी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती जाए। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों जो पहला और जो मुख्य कारण है कैसे आपका जो ई रिक्शा का बैटरी है वह कमज़ोर हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, पहला कारण तो यही है कि जैसे कि आपका ये पीछे वाला जो चक्का है और आगे वाला चक्का है, इनमें ब्रेक लगे होते हैं, ब्रेक शू लगे होते हैं। कहीं वह ब्रेक शू कहीं रगड़ तो नहीं रहा है, कहीं वह हमेशा जो ड्रम होता है उससे चिपका तो नहीं है, कहीं वो घिसाव पैदा तो नहीं कर रहा है। इस कारण आपका जो बैटरी है ई रिक्शा का वह कमज़ोर हो जाता है और मोटर पे भी लोड पड़ता है। इस कारण वह एवरेज नहीं दे पाता है आपका e rickshaw और बैटरी कमज़ोर होते जाता है। यह था सबसे मुख्य कारण। 80% लोगों के जो e rickshaw वाले हैं, 80% लोगों के e rickshaw में ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। दोस्तों अब बात करते हैं दूसरे नंबर का। जो दूसरा कारण है वह कैसे आपका ई रिक्शा का बैटरी डाउन कर देता है, वह कमज़ोर कर देता है आपके e rickshaw बैटरी को। जी हाँ दोस्तों, दूसरा कारण यही है जो हमारा हैंडल है, जैसे कि आप देख सकते हैं यह हैंडल है, हम इसे घुमाते हैं, कहीं आप चेक करें कहीं आपका हैंडल टाइट तो नहीं है। अगर वह टाइट होगा तो भी वह एवरेज नहीं देगा और आपके बैटरी को धीमे धीमे कमज़ोर करता जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं तीसरे कारण के बारे में। तीसरा कारण यही है कि समय समय पर पानी नहीं डालना। जी हाँ दोस्तों, अपने बैटरी में जो e rickshaw का बैटरी है उसमें कुछ लोग समय समय से पानी नहीं डालते, जिसके कारण बैटरी कमज़ोर होने लगता है और इसी कारण से आपका जो एवरेज है वह भी घट जाता है। दोस्तों बात करते हैं चौथे कारण के बारे में। अगर आप जब भी e rickshaw चला के घर पर आते हैं और घर पे आने के बाद आप तुरंत ही उसमें चार्जर लगा देते हैं, उसे चार्जिंग पॉइंट पे लगा देते हैं, तो यह बिल्कुल गलत है। आपको उसे समय देना चाहिए। उसे ठंडा होने के लिए आधा घंटा से लेकर एक घंटा के समय देना ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप इससे पहले लगाते हैं तो भी आपका बैटरी कमज़ोर पड़ जाएगा। तो दोस्तों, और यही नहीं, अगर आप इसे चलाने जाते हैं तो भी आपको एक घंटे का समय देना ज़रूरी है दोस्तों। निकालने के बाद, चार्जर से निकालने के बाद आपको एक घंटे का समय ज़रूर देना है ई रिक्शा को, ताकि जो उसका बैटरी है वह ठंडा पड़ जाए। इस कारण आपका जो बैटरी है सही रहेगा और आपका बैटरी एवरेज देगा। तो दोस्तों, चौथा कारण को बहुत आप ध्यानपूर्वक अपनाएंगे तो आपका जो बैटरी है वो पावर बने रहेगा और वह कमज़ोर नहीं होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं पाँचवें, यानी कि पांचवा जो कारण है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, जो पांचवा कारण है, पांचवा कारण यही है कि जो गियर बॉक्स होता है, जो पीछे डिफेंशियल में जो गियर बॉक्स होता है, यानी जो क्राउन का और जो गियर बॉक्स होता है, उसमें आपको तेल हमेशा 200 ग्राम से ऊपर ही उसमें हमेशा रहना चाहिए। अगर आप जो कम उसमें रहेगा तो वह बैटरी पे हार्मफुल होगा और जो हमारा क्राउन है उसको भी नुकसान करेगा। जी हाँ दोस्तों, तो इन पांच कारणों को अगर आप अपनाते हैं तो आपका ई रिक्शा का बैटरी ज़्यादा एवरेज देगा और बैटरी भी कमज़ोर नहीं पड़ेगी और वह लंबे समय तक चलेगा। I hope कि दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों। और क्या कहना है दोस्तों आपको इस वीडियो के बारे में दोस्तों, प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताएं दोस्तों। फिर मिलते हैं हम आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।